नमस्ते friends and welcome to another session of Quick Fix Pro. आशा करता हूँ आप सभी लोग अपने घरों पे स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, तहे दिल से शुक्रिया। तो आज हम बात करने वाले हैं अपने इंजन का जो कूलिंग सिस्टम है। कूलेंट cooling system मेरा कहने का मतलब एसी से नहीं है, जो एक्चुअल में कूलिंग सिस्टम है इंजन का, उसके बारे में बात करने वाले हैं। और उसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि आपका जो थर्मोस्टेट वाल्व है, क्योंकि काफ़ी मेरे को क्वेरीज आई थी कि सर कितने टेम्परेचर पे ओपन होता है, कितने पे क्लोज होता है, क्या इसकी वैल्यूज़ हैं, और जो आपका रेडिएटर फैन है वो चलती गाड़ी में कब चालू होता है, बंद गाड़ी में कब चालू होता है, है ना। तो बंद गाड़ी का तो आपको ऑलरेडी मैं पिछली वीडियोस में बता चुका हूँ एक वीडियो में कि जब आपकी गाड़ी इग्निशन ऑफ रहता है उस टाइम पे आपका कभी-कभी जो है वो जब रेडिएटर फैन चालू हो जाता है तो वो क्यों होता है और कितने टेम्परेचर पे होता है वो तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। पर आज बात करेंगे कि आप गाड़ी चला रहे हैं, जब जिस टाइम पे चला रहे हैं तब आपका रेडिएटर फैन कब चालू होगा। तो पिछली जो वैल्यूज थी हमारी जब बंद गाड़ी में वो थी 100 से लेके 90 तक। 100 एक्सीड करेगा टेम्परेचर तब आपका रेडिएटर फैन चालू हो जाएगा और जैसे ही 90 पे पहुंचेगा वैसे ही बंद हो जाएगा। देखो चलती गाड़ी में भी ऑलमोस्ट सेम है, पर यहाँ पे मैं आपको एग्जैक्ट पिन पॉइंट वैल्यूज बता रहा हूँ, इसीलिए 100 की जगह 99 है चलती गाड़ी में। जब आपकी गाड़ी चल रही होगी तब जैसे ही 99 डिग्री टेम्परेचर पहुंचेगा या उसके आसपास में उससे एक्सीड करेगा तब आपका रेडिएटर फैन जो है वो चालू हो जाएगा, राइट। चलती गाड़ी में लेट सपोज आप आ, मतलब सिटी में चल रहे हैं या कहीं पे भी चल रहे हैं, it doesn't matter. और जैसे ही वो टेम्परेचर जो है इंजन के कूलेंट का वो वापस पहुंचेगा 90 डिग्री पे तो आपका रेडिएटर फैन डीएक्टिवेट हो जाएगा। सिंपल फिनोमिना है आपकी गाड़ी में। अब जो आपका थर्मोस्टेट वाल्व है, थर्मोस्टेट वाल्व की यहाँ पे बात करते हैं कि वो कितने टेम्परेचर पे खुलता है और कितने टेम्परेचर पे बंद होता है। तो थर्मोस्टेट वाल्व जो है वो आपका 86 टू 89 टेम्परेचर, 86 टू 89 डिग्री जब टेम्परेचर रहेगा गाड़ी का उस टाइम पे वो ओपन हो जाता है। 86 से 89 के बीच में ये ओपन हो जाएगा, राइट। और क्लोज होने का टेम्परेचर इसका है 77, ठीक है, 77 डिग्री। ये एग्जैक्ट वैल्यूज हैं। इसमें आपको देखो मैं जो वैल्यूज बताता हूं उस पर कोई डाउट नहीं रखना, ये बिल्कुल पिन पॉइंट वैल्यूज हैं। आप किसी भी शोरूम में जाके, सर्विस सेंटर में जाके वहां पे कंफर्म कर सकते हैं, उनका जो ट्रेनिंग मैनुअल है वो उठा के देख सकते हैं, कोई इसमें आपको डाउट रखने की जरूरत नहीं है। तो 86 से लेके 89 तक आपका थर्मोस्टेट वाल्व ओपन होगा और जैसे ही 77 पे टेम्परेचर वापस आएगा आपका थर्मोस्टेट वाल्व जो है वो क्लोज हो जाएगा। कहने का मतलब मेरा यहाँ पे ये हुआ कि मिनिमम 77 डिग्री टेम्परेचर आपकी गाड़ी को चाहिए ही चाहिए। 77 डिग्री टेम्परेचर जो है कम से कम आपकी इंजन को ऑपरेट करने के लिए चाहिए ही चाहिए। ये बाद में डिस्कस करूंगा कि किस क्यों ये सब चीज़ें मैं बता रहा हूं कि इंजन, लोग बोलते हैं ना कि यार कूलेंट ठंडा करता है गाड़ी को, तो कम से कम 77 डिग्री तो यार टेम्परेचर होना चाहिए। वो ठंडा नहीं करता है, वो एम्बिएंट टेम्परेचर पे पहुंचाने में मदद करता है, ठीक है, उतना ही टेम्परेचर रखने की कोशिश करता है। ये कूलेंट की प्रॉपर्टीज होती हैं और बाकी सारी चीज़ें भी इसमें इन्वॉल्व होती हैं। आपका थर्मोस्टेट वाल्व हो गया, रेडिएटर फैन हो गया, ये सब चीज़ें इसी में इन्वॉल्व हैं इस टेम्परेचर को मेंटेन रखने में।
तो 86 टू 89 डिग्री टेम्परेचर में आपका थर्मोस्टेट वाल्व जो है ओपन हो जाएगा और जैसे ही 77 पे पहुंचेगा वो क्लोज हो जाएगा। और इसकी जो मैक्सिमम लिमिट रहती है ओपन होने की वो 8 mm रहती है। 8 mm तक ये मैक्सिमम ओपन होता है। पर 8 mm तक कब ओपन होगा? जब टेम्परेचर 99 डिग्री पहुँच जाएगा कूलेंट का, तब मैक्सिमम ये 8 डिग्री ओपन होगा आपका थर्मोस्टेट वाल्व, उस टाइम पे होता है ओपन। अच्छा, बड़ी मज़ेदार चीज़ के बारे में बात करता हूँ। कभी-कभी क्या होता है, आप गाड़ी चलाते हैं, आपकी गाड़ी ओवरहीट हो जाती है। ओवरहीट होने पे आपका जो टॉर्क है वो कम हो जाता है, ऐसा लगेगा आपको गाड़ी की पावर कम हो गई एकदम से। तो वो जो टेम्परेचर होता है वो होता है 120 डिग्री सेंटीग्रेड। 120 डिग्री टेम्परेचर जब आपके कूलेंट का पहुँच जाएगा तब आपका ईसीयू जो है आपके इंजन की पावर रिड्यूस कर देगा, क्योंकि उसको सिग्नल पहुँच जाएगा कि गाड़ी ओवरहीट हो रही है। और जैसे ही 115 डिग्री पे वापस आएगा तब आपका ईसीयू पावर वापस दे देगा आपकी गाड़ी को। तो कहने का मेरा मतलब यह है कि चलती गाड़ी में अगर आपको पावर लॉस महसूस हो रहा है तो आपको कूलेंट 100% चेक करना है अपनी गाड़ी पर कि कूलेंट का लेवल क्या है, उछाल तो नहीं मार रहा है बाहर, खाली तो नहीं हो गया है, कहीं लीकेज तो नहीं है। कूलेंट बहुत जरूरी है चेक करना। तो चलती गाड़ी में अगर टॉर्क कम होती है तब आपको ये चीज़ें चेक करनी है। और वो होता कब है? 120 डिग्री सेंटीग्रेड पे जब कूलेंट का टेम्परेचर आपका पहुँच जाएगा तब आपका ईसीयू आपकी गाड़ी की पावर रिड्यूस कर देगा। और जैसे ही 115, 115 डिग्री सेंटीग्रेड पे वापस पहुंचेगा लेवल, आपका जो ईसीयू है वापस कमांड दे देगा कि ठीक है अभी आप चला सकते हो, लग रहा है कि ठीक है वापस कंट्रोल में आ रहा है मामला। पर ध्यान रखने की चीज़ यहाँ पे ये है सर कि आपको अपने क्लस्टर मीटर पे हमेशा ध्यान देना है कि कहीं चेक इन जो कूलेंट की लाइट है, कूलेंट टेम्परेचर सेंसर की या फिर आपका इंजन ऑयल प्रेशर सेंसर की, दोनों की लाइट तो नहीं आ रही है। चलते वक्त आप गाड़ी में थोड़ी थोड़ी देर बाद में नज़र मार के देख सकते हैं, वो ज़रूरी होता है। ज़रूरी नहीं है कि आप वेट करोगे कि मेरी गाड़ी में पावर लॉस होगा तभी मैं ध्यान दूँगा, तो पावर लॉस का वेट मत कीजिए, आप ध्यान दीजिए क्लस्टर मीटर पे थोड़ी थोड़ी देर बाद। जैसे आप स्पीडोमीटर पे ध्यान देते हैं ना कि मेरी गाड़ी कितनी स्पीड पे चल रही है, थोड़ा सा हल्की सी नज़र घुमाइए वहाँ पे, आप अपनी चेक इंजन लाइट वगैरह कोई लाइट तो नहीं आ रही, कुछ तो माल फंक्शन लाइट तो नहीं है, वो भी जरूर चेक कर लीजिए। तो ये जरूरी चीज़ें हैं। तो ये वैल्यूज़ बताई मैंने आपको क्योंकि काफ़ी क्वेरीज आता था, तो ये तीनों वैल्यूज़ आपकी कवर हो चुकी। थर्मोस्टेट वाल्व की भी मैंने बता दिया आपको ऑलरेडी, जो आपकी गाड़ी का बंद करने के बाद में टेम्परेचर जो रेडिएटर फैन चलता रहता है उसके बारे में बता दिया, और जो पावर लॉस वाला होता है वो भी बता दिया। तो ये तीनों चीज़ें क्लियर हो गई। हालांकि मैं अभी सीरीज़ बनाऊंगा एक कूलिंग सिस्टम पे कि कैसा ये वर्क करता है, कहाँ कहाँ से कूलेंट शुरू होगा, कैसे जाएगा, कैसे आपको पता करना है कि मेरे कूलिंग सिस्टम में कहाँ पे फॉल्ट है, ये सब चीज़ें आपको भी मैं सीरीज़ में समझाने वाला हूँ। तो आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।